दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, रहने के मामले में बिहार के इस शहर को मिली तीसवीं रैंक। जी हां, केंद्र सरकार ने नगर निगम के परफॉर्मेंस का इंडेक्स जारी किया है। इसमें जीवन सुगमता सूचकांक यानी ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स भी शामिल है। यह देश में रहने के लिए बेहतर सुविधाओं के साथ शहरों की सूची है। म्युनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स में 10 लाख से कम आबादी वाले 60 शहरों में भागलपुर का स्थान छत्तीसवां है, जबकि जीवन सुगमता सूचकांक में भागलपुर को बासठ शहरों में तीसवां स्थान मिला है। मार्च में जारी रैंकिंग में भी भागलपुर का यही स्थान था। आपको बता दें कि कुल एक से ग्यारह शहरों का सर्वे किया गया है। इसमें दो कैटेगरी बनाई गई है, एक 10 लाख से ऊपर की आबादी और दूसरी कैटेगरी 10 लाख से नीचे की। 10 लाख से कम आबादी वाले शहरों में राज्य के तीन शहर भागलपुर, बिहार शरीफ और मुजफ्फरपुर शामिल है। नगर निकाय के परफॉर्मेंस में भागल का स्थान छत्तीसवां है। इंडेक्स के मुताबिक देश में 10 लाख से ज़्यादा आबादी वाले शहरों में रहने के लिए बेंगलुरु सबसे अच्छा शहर है। वहीं 10 लाख से कम आबादी वाले शहरों में शिमला का स्थान सबसे ऊपर है, मुजफ्फरपुर सबसे निचले पायदान पर है। अगली बड़ी खबर, पटना के 10 जगहों में बनेंगे आईपीटी स्टैंड, अगस्त तक पूरा होगा काम। जी हां, शहरी यातायात को बेहतर बनाने के उद्देश्य से पटना स्मार्ट सिटी लिमिटेड द्वारा नौ जगहों पर इंटरमीडिएट पब्लिक ट्रांसपोर्ट स्टैंड निर्माण का काम शुरू हो चुका है। मिशन के अंतर्गत कुल 10 स्थलों पर आईपीटी स्टैंड अगस्त महीने तक तैयार कर लिए जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि auto rickshaw, e rickshaw, van, mini bus, city bus आदि मध्यवर्ती सार्वजनिक परिवहन की श्रेणी में आते हैं। शहर के एक हिस्से को दूसरे हिस्से से जोड़ने वाले अथवा शहर के एक हिस्से को परिवहन के मुख्य साधन जैसे रेलवे, बस, जहाज, हवाई जहाज, मेट्रो आदि से जोड़ने वाले वाहन मध्यवर्ती सार्वजनिक परिवहन कहे जाते हैं। इसी के स्टैंड को आईपीटी स्टैंड कहा जाता है। पटना के 10 जगहों GPO Golambar, Chiraiyatand bridge, Bihar intermediate counselling one, Bihar intermediate counselling two, Taramandal, Gardiner अस्पताल, बांसघाट, डीएम आवास, गांधी मैदान, गेट संख्या पाँच और जमाल रोड पर ये आईपीटी स्टैंड बनाई जा रही है। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब बीडीओ, सीओ, एसडीएम और थानेदारों की पोस्टिंग में महिलाओं को पैंतीस फीसदी आरक्षण, नीतीश का एक और बड़ा फैसला। जी हां, बिहार में अब डीआईजी, सीओ, अनुमंडल अधिकारी यानी कि एसडीएम और थानेदारों की पोस्टिंग में भी महिलाओं को पैंतीस फीसदी आरक्षण मिलेगा। नीतीश कुमार के आदेश के बाद सरकार ने सभी संबंधित विभागों को पत्र जारी किया है। विभाग में सूची मांगी जा रही है कि इन पदों पर फिलहाल कितनी महिलाओं की पोस्टिंग की गई है। बिहार सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग ने नीतीश कुमार के आदेश के आलोक में ये पत्र जारी किया है। विभाग के संयुक्त सचिव की ओर से जारी पत्र में कहा गया है कि नीतीश कुमार के सात निश्चय पार्ट टू में महिलाओं को सशक्त करने का फैसला किया गया था। इसी बाबत पिछले मार्च महीने में ही सात निश्चय योजना की समीक्षा के दौरान ये तय किया गया था कि स्थानीय प्रशासन में महिलाओं को पर्याप्त स्थान दिया जाए। बड़ी खबर, तूफान यास से बिहार के इन सोलह जिलों में खेती हो गई चौपट, अब राहत देने की तैयारी में सरकार, जानिए किन्हें मिलेगा मुआवजा। जी हां, बंगाल की खाड़ी से उठे चक्रवाती तूफान यास ने बिहार के किसानों को सौ करोड़ का नुकसान पहुंचाया था। कृषि विभाग की रिपोर्ट बताती है कि चक्रवात से तिहत्तर हजार छियासी हेक्टेयर में लहलहाती फसल चौपट हो गई है। फसल क्षति का आकलन कर रिपोर्ट आपदा प्रबंधन विभाग को भेज दी गई है। विभाग ने किसानों को हुए नुकसान की भरपाई करने के लिए 100 करोड़ रुपए की मांग की है। आपको बता दें कि बिहार में 26 से 28 मई तक यास राज्य भर में भारी तबाही मचाई थी। 16 जिलों के 141 प्रखंडों में दलहन, लीची, सब्जी, आम की 33 फीसदी से अधिक फसल नष्ट हो गई थी। सबसे अधिक नुकसान दलहन था। कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह के आदेश पर राज्य में यास से खेती को नुकसान का आकलन कराया गया। साथ ही आपको बता दें कि सभी जिलों के कृषि पदाधिकारियों ने पंचायतवार क्षति का आकलन किया है। पश्चिम चंपारण, दरभंगा, मधुबनी, शेखपुरा, पटना, वैशाली, लखीसराय, खगड़िया, सहरसा, भोजपुर, बक्सर, अरवल, अररिया, कटिहार, मधेपुरा, पूर्णिया जिलों में सबसे अधिक नुकसान हुआ है। किसानों को मुआवजा देने के लिए विभाग किसानों से जल्द ही आवेदन मांगेगा। आवेदन मिलने के बाद सभी जिलों में भौतिक सत्यापन कराया जाएगा। मुआवजा उन्हीं किसानों को दिया जाएगा जिनकी फसल तैंतीस फीसदी या इससे अधिक नष्ट हो गई है। बड़ी खबर, मौसम विभाग की चेतावनी, पूरे बिहार में आज गरजेंगे बादल, भारी बारिश के साथ गिर सकती है बिजली, घर में रहने की सलाह। जी हां, बिहार में मानसून आने के बाद रुक रुक कर बारिश हो रही है। राज्य में बारिश को लेकर मौसम विभाग ने बड़ा अलर्ट जारी किया है। वज्रपात को लेकर भी विशेष अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग का अनुमान है कि प्रदेश के सभी अड़तीस जिलों में बारिश के साथ तेज हवा चलने के आसार है। राज्य में अगले तीन दिन तक ब्लू अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले दो दिनों में राज्य में बादल छाए रहेंगे। इसकी वजह से राज्य के सभी जिलों में हल्की, मध्यम और भारी के साथ अति भारी बारिश की संभावना बनी हुई है। इसके लिए मौसम विभाग ने पूरे राज्य में अलर्ट जारी कर दिया है। अगली बड़ी खबर, उत्तर बिहार में नदियां पड़ी नरम, तबाही अब भी जारी, गंडक ने पार किया खतरे का निशान। जी हां, नेपाल में बारिश का सिलसिला थमने से गंडक समेत बागमती, कमला नदी में उफान कम होना शुरू हो गया है।
जलस्तर लगातार घटने के क्रम है, लेकिन पश्चिम और पूर्वी चंपारण में गंडक और बूढ़ी गंडक लगातार तबाही मचा रही है। पूर्वी चंपारण के डुमरिया घाट में गंडक नदी अभी भी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। सुगौली प्रखंड व नगर पंचायत के नए इलाकों में बूढ़ी गंडक का पानी प्रवेश कर गया है। पश्चिम चंपारण में बाढ़ के कारण कई प्रमुख सड़कों पर पांचवें दिन भी आवागमन ठप रहा है। मधुबनी में कमला का उफान कम होने से आसपास के लोगों को राहत महसूस कर रहे हैं। बाढ़ से ध्वस्त सड़कों का तुरंत मरम्मत, पथ निर्माण मंत्री ने पश्चिम चंपारण में दिया अफसरों को बड़ा निर्देश। जी हां, पथ निर्माण मंत्री बिहार सरकार नितिन नवीन ने शनिवार को पश्चिम चंपारण का दौरा किया। उन्होंने जिला समाहरणालय में जिला पदाधिकारी एवं जिला के सभी विभागीय पदाधिकारी के साथ बैठक की। बैठक में उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिया कि जहां बाढ़ के कारण सड़कें ध्वस्त होती है, वहां पर त्वरित गति से मरम्मतीकरण का कार्य किया जाए ताकि यातायात में किसी प्रकार की असुविधा न हो। बड़ी खबर, बिहार में दम तोड़ने की कगार पर कोरोना संक्रमण, 24 घंटे में सामने आए तीन सौ उनचास नए मरीज। जी हां, बिहार में कोरोना की रफ्तार थम गई है, लेकिन कोरोना संक्रमण पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है। हालांकि संक्रमण की रोकथाम के लिए लॉकडाउन को बढ़ाकर 22 जून तक कर दिया है। इसी कड़ी में स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी किए निर्देश के अनुसार राज्य में पिछले 24 घंटे में तीन सौ उनचास कोरोना के नए मरीज मिले हैं। इन मरीजों में सबसे अधिक मरीजों की संख्या पटना जिले में है, जहाँ कोरोना के चवालीस नए मामले सामने आए हैं, जबकि पटना में कल इकतालीस मरीज मिले थे। वहीं अन्य जिलों की बात करें तो अररिया में तेरह, दरभंगा में सत्रह, गोपालगंज में अट्ठाईस, गया में बारह, कटिहार में तेरह, मुजफ्फरपुर में सत्रह, पूर्णिया में बीस, समस्तीपुर में उन्नीस, सारण में बारह, सुपौल में इक्कीस और वैशाली में तेरह नए मरीज मिले हैं। अगली बड़ी खबर, छह माह में छह करोड़ को टीका महाअभियान 21 से सीएम नीतीश करेंगे शुरुआत। बिहार में कोरोना महामारी के खिलाफ 21 जून से निर्णायक लड़ाई छेड़ने जा रहा है। राज्य के अधिक से अधिक लोगों को वैक्सीन लगाकर उन्हें सुरक्षा कवच प्रदान किया जाएगा। इस महाअभियान की शुरुआत मुख्यमंत्री नीतीश कुमार करेंगे। अगले छह महीने में राज्य के छह करोड़ लोगों को टीकाकरण का लक्ष्य रखा गया है। इसके लिए प्रखंड स्तर तक टास्क फोर्स का गठन किया गया है। हर वर्ग और व्यवसाय के हिसाब से लोगों का टारगेट ग्रुप बनाया जा रहा है। महाअभियान की शुरुआत के साथ ही राज्य भर में बेहद सघन टीकाकरण अभियान चलाया जाएगा। विभाग से जुड़े सूत्रों के माने तो 21 जून को मुख्यमंत्री शाम चार बजे वेब कास्टिंग के जरिए सभी जिलों को संबोधित करके इस महाअभियान की शुरुआत करेंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार एस टेट 2019 के लिए बड़ी खुशखबरी, मंगलवार तक आ जाएगा रिजल्ट। जी हां, बिहार एस टेट 2019 के लिए बड़ी खुशखबरी है। मंगलवार यानी 22 जून तक रिजल्ट आने वाला है। दरअसल एस टेट 2019 की परीक्षा में कुल विषय को रिजल्ट पेंडिंग रह गए थे। तकनीकी कारणों से उसकी डेट लगातार बढ़ती रही थी, लेकिन अब शिक्षा विभाग ने रिजल्ट देने की बात कही है। इस बाबत शिक्षा विभाग के मुख्य अपर सचिव संजय कुमार ने सोशल मीडिया पर इसकी जानकारी दी है। आपको बता दें कि उर्दू, संस्कृत और साइंस विषय के रिजल्ट पेंडिंग थे। इन विषयों का रिजल्ट अब अगले सप्ताह 22 जून को पब्लिश किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, सुपौल, कटिहार व सीतामढ़ी की कई सड़कों को मिली मंजूरी, 24 माह में पूरा करने का लक्ष्य। जी हां, पथ निर्माण विभाग की संपन्न विभागीय निविदा समिति की बैठक में प्रशासनिक स्वीकृति प्रदत्त योजना के वित्तीय बिड का निष्पादन करते हुए कार्य आवंटन करने का निर्णय लिया गया है। इसके तहत सुपौल, कटिहार, सीतामढ़ी की सड़कों की मंजूरी दी गई है। पथ प्रमंडल सीतामढ़ी के अंतर्गत नारायणपुर से मेजरगंज की मंजूरी दी गई है। 27 किलोमीटर लंबी सड़क की लागत 70 करोड़ 28 लाख है। पथ के निर्माता कार्य को 24 माह में पूरा करने का लक्ष्य है। पथ प्रमंडल कटिहार के अंतर्गत बलरामपुर से टेलता की मंजूरी दी गई है। चौदह दशमलव इकतीस किलोमीटर लंबी सड़क की लागत तैंतालीस करोड़ उनचालीस लाख है। पथ के निर्माण कार्य को 22 माह में पूरा करने का लक्ष्य है। पथ प्रमंडल सुपौल के अंतर्गत सिमरी से दनियावा सड़क की मंजूरी दी गई है। इसकी लागत संतावन करोड़ चालीस लाख है। पथ के निर्माण कार्य को 24 माह में पूरा करने का लक्ष्य दिया गया है। बड़ी खबर, बालू गिट्टी के अवैध कारोबारियों पर होगी सख्त कार्रवाई, अब उनकी संपत्तियों को किया जाएगा जब्त। जी राज्य में बालू गिट्टी के अवैध कारोबारियों पर अब सख्ती बरती जाएगी। राज्य सरकार अब इसकी संपत्तियों जब्त करने की तैयारी में है। पुलिस मुख्यालय के एडीजे जितेंद्र कुमार की माने तो बालू गिट्टी के अवैध खनन से बड़े पैमाने पर राजस्व की हानि हो रही है। इसे रोकने के लिए इन कारोबारियों पर नकेल कसने की तैयारी की जा रही है। बालू और गिट्टी के ढुलाई में पकड़ी गई मशीनों और वाहनों को छुड़ाने के लिए जुर्माने की राशि वाहन के मूल्य के अनुसार तय किया जाएगा। एक महीने तक यदि जुर्माने की राशि नहीं दी गई तो वाहन और मशीनों को नीलाम कर दिया जाएगा। साथ ही अवैध बालू गिट्टी के धंधे पर पूरी तरह से रोक लगाने के लिए अब लोगों की संपत्ति भी जब्त करने का फैसला लिया गया है। अगली बड़ी खबर, पारस की नई कार्यकारिणी में सूरज भान सिंह की पत्नी बनी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष, ऐलान के पाँच घंटे बाद जोड़ा गया नाम। जी हां, लोक जनशक्ति पार्टी में चल रहे मौजूदा घमासान के बीच पशुपति कुमार पारस ने कल अपनी नई राष्ट्रीय कार्यकारिणी का ऐलान किया। पशुपति कुमार पारस ने राष्ट्रीय अध्यक्ष चुने जाने के बाद पार्टी के तमाम राष्ट्रीय प्रदेश और अन्य प्रकोष्ठों की कमेटी को भंग कर दिया था। इसके बाद उन्होंने नए कार्यकारिणी के सदस्यों के नाम की घोषणा की। पशुपति कुमार पारस ने अपने नए कार्यकारिणी में पूर्व सांसद अविनाश सिंह को राष्ट्रीय उपाध्यक्ष का पद दिया है। वहीं सूरज भान सिंह की पत्नी वीणा सिंह को भी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष की कुर्सी दी गई है। उनके साथ साथ अनिल चौधरी को भी पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया है। राकेश चौधरी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव बनाए गए हैं, जबकि पूर्व विधायक रणवीर सिंह गुड़ा महाराष्ट्रीय महासचिव बनाए गए हैं। इसके अलावा दिनेश्वर सिंह और डॉक्टर उषा शर्मा को भी राष्ट्रीय महासचिव बनाया गया है। राष्ट्रीय महासचिव के पद पर राजकुमार राज और हीरा प्रसाद मिश्रा को भी जिम्मेदारी दी गई है।
अगली बड़ी खबर, मुजफ्फरपुर में स्वास्थ्य कर्मी बहाली घोटाला, सरकार ने रद्द की नियुक्ति, सिविल सर्जन से 48 घंटे में जवाब मांगा। जी हां, मुजफ्फरपुर में 780 स्वास्थ्य कर्मियों की बहाली में घोटाले को लेकर हंगामा मचने के बाद राज्य सरकार ने नियुक्ति को रद्द कर दिया है। सरकार द्वारा जारी पत्र में कहा गया है कि मुजफ्फरपुर के डीएम के प्रतिवेदन के आधार पर नियुक्ति को रद्द किया गया है। स्वास्थ्य विभाग ने मुजफ्फरपुर के सिविल सर्जन से 48 घंटे में जवाब देने को कहा है कि गलत तरीके से नियुक्ति करने के आरोप में उनके खिलाफ क्यों नहीं कार्रवाई की जाए। दरअसल मुजफ्फरपुर में सिविल सर्जन के स्तर पर कोविड से निपटने और वैक्सीनेशन को सही तरीके से लागू करने के नाम पर 780 स्वास्थ्य कर्मियों की संविदा पर अस्थायी बहाली की गई थी। नियुक्ति के 20 दिन बाद मुजफ्फरपुर के डीएम ने मामले की जांच कराई। जांच में पाया गया कि नियुक्ति में बड़े पैमाने पर गड़बड़ी हुई है। जांच रिपोर्ट आने के बाद दो दिन पहले डीएम ने सारी नियुक्ति को रद्द करने का आदेश दे दिया है। आपको बता दें कि मुजफ्फरपुर में हुए इस भर्ती घोटाले को लेकर पूरे स्वास्थ्य महकमे में हड़कंप मचा था। और अंत की बड़ी खबर, बिहार बोर्ड ने दसवीं बारहवीं कंपार्टमेंट परीक्षा रिजल्ट का जारी किया लिंक। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति दसवीं और बारहवीं कंपार्टमेंटल परीक्षा के रिजल्ट का लिंक 19 जून को एक्टिवेट कर दिया है। बिहार बोर्ड मैट्रिक या इंटर कंपार्टमेंटल परीक्षा 2021 के लिए आवेदन फॉर्म जमा कराने वाले अभ्यर्थी अपना रिजल्ट बिहार बोर्ड रिजल्ट की website result dot Bihar board online dot com पर चेक कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि रहने के मामले बिहार के किस शहर को तीसवा रैंक मिला है, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।